इस वीडियो में हम Biology का टॉपिक respiratory system श्वसन तंत्र के क्वेश्चन देखने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, जब एटीपी का परिवर्तन एडीपी में होता है तो क्या उत्पन्न होता है? तो इस समय पर एनर्जी जो होती है वो उत्पन्न होती है। तो जब एटीपी का परिवर्तन एडीपी में होता है तब ऊर्जा रिलीज होती है। नेक्स्ट है, मेटाबॉलिज्म उपापचय के परिणाम स्वरूप ऊर्जा किस रूप में तुरंत रखी जाती है? तो जब मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया होती है तो इस समय ऊर्जा जो होती है वो किस रूप में स्टोर होती है? तो यह एटीपी के रूप में स्टोर होने लगती है। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी को एनर्जी करेंसी भी कहा जाता है। जब एटीपी से फॉस्फेट का अणु हटता है तब एडीपी का निर्माण होता है। एडीपी कब बनता है? जैसे कि यहाँ पर एटीपी है और यहाँ से हम फॉस्फेट को हटा दें तब क्या बनता है? एडीपी बनता है। और एडीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट। एटीपी से अब देखिए, एक अगर फॉस्फेट को हम लोग हटाते हैं तो एडीपी बनता है, और एटीपी से एक फॉस्फेट अणु अगर हम जोड़ देंगे तो फिर से क्या बन जाएगा? एटीपी बन जाएगा। यानी कि इस साइड से इस साइड जाएंगे तो हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे, लेकिन यहाँ से इधर जाएंगे तो हम क्या करेंगे? फॉस्फेट को प्लस करेंगे। जब श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तब ग्लूकोज के एक अणु टूटकर पायरुविक एसिड के दो अणु का निर्माण करते हैं। श्वसन की क्रिया में ग्लूकोज के टूटने की क्रिया को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं और ग्लाइकोलिसिस में चार एटीपी का निर्माण होता है, जिसमें दो एटीपी तो खर्च हो जाता है और शेष दो एटीपी क्या होते हैं? बचे हुए रहते हैं। नेक्स्ट है, ग्लूकोज के जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड के पूर्ण अपघटन में एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। तो जो ग्लूकोज रहता है उसका जल और कार्बन डाइऑक्साइड में अगर अपघटन हो जाता है तो कितने एटीपी के अणु प्रोड्यूस होते हैं? तो यहाँ पर अड़तीस एटीपी प्रोड्यूस होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोलिसिस में परिवर्तन होता है। तो जो ग्लाइकोलिसिस होता है इसमें किसका परिवर्तन होता है? ग्लूकोज जो होती है वो पायरुविक एसिड में परिवर्तित होती है। ग्लूकोज जो निर्माण होती है इसकी प्रोसेस को हम ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय अपघटन जिसको कि हाइड्रोलिसिस कहा जाता है, इसमें जो ऊर्जा मुक्त होती है वो किस फॉर्म में होती है?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऊष्मा के रूप में। जो हाइड्रोलिसिस होती है उसमें जो ऊर्जा होती है वो ऊष्मा के रूप में मुक्त होती है। नेक्स्ट है, कार्बनिक यौगिकों के विखंडन से ऊर्जा उत्पादन के लिए क्या होता है? तो यहाँ से होता है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा, अपचय कैटाबॉलिज्म। तो जो कार्बनिक यौगिक होते हैं इनके विखंडन से ऊर्जा प्रोड्यूस होती है कैटाबॉलिज्म के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पर कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म के अंतर्गत पोषक तत्वों को विघटित कर सरल और विलेय पदार्थ के रूप में परिवर्तित किया जाता है। यह डिस्ट्रक्टिव फेज होता है। और जो मेटाबॉलिज्म होता है उपापचय जिसको कहा जाता है, मेटाबॉलिज्म दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है एनाबॉलिज्म और दूसरा होता है कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म में हमने देखे कि जो पोषक तत्व होते हैं इनको विघटित करके सरल और छोटे बनाया जाता है, जबकि एनाबॉलिज्म होता है इसमें पोषक तत्वों के स्वांगीकरण और उससे ऊतकों के निर्माण की क्रिया को अपचयन करते हैं और ये कंस्ट्रक्टिव होता है, यानी कि इसमें अपघटन नहीं होता है, इसमें जुड़ता है। नेक्स्ट है, सबसे पहले किस प्रकार का श्वसन रेस्पिरेशन विकसित हुआ? तो सबसे पहले जो हुआ anaerobic, option number B anaerobic type का जो श्वसन होता है वो विकसित हुआ था। इस प्रकार के श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, एरोबिक श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। अगर एरोबिक होता तो यहाँ पर ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती और यहाँ पर ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती, इसलिए इसको एनारोबिक कहा जाता है। नेक्स्ट है, एक सामान्य मनुष्य एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? तो एक सामान्य जो मनुष्य रहता है वह एक मिनट में चौदह से अट्ठारह बार सांस लेता है। लेकिन यहीं पर दिल की धड़कन पूछे तो एक मिनट में हमारा जो दिल होता है वो बहत्तर बार धड़कता है। नेक्स्ट है, हाइबरनेशन के समय मेंढक श्वसन करता है। तो हाइबरनेशन के समय में मेंढक श्वसन कहाँ से करते हैं? अपनी नम त्वचा के द्वारा श्वसन करते हैं। मेंढक जब पानी में रहता है तब क्या करता है? बाह्य गिल से श्वसन करता है। और मेंढक जब जमीन पर रहता है तब वह फेफड़े के द्वारा श्वसन करता है और हाइबरनेशन के समय में वह अपनी नम त्वचा के द्वारा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में निश्वसित वायु में ऑक्सीजन की कितनी मात्रा होती है? तो जो निश्वसित वायु होती है इनमें ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है वह सेवनटीन परसेंट होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा।
इंस्पायरेशन में मनुष्य 21% ऑक्सीजन लेता है, लेकिन निश्वसित वायु में ऑक्सीजन की जो मात्रा रहती है वह कितनी होती है? 17% रहती है। मतलब कि यहाँ पर जो हम सांस छोड़ते हैं उस समय 17% रहता है और सांस लेते हैं उस समय 21% रहता है। तो यहाँ पर कितना का डिफरेंस हुआ? तो यहाँ पर डिफरेंस आता है 4% का। तो इस 4% ऑक्सीजन को हमारे शरीर के द्वारा उपयोग कर लिया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु श्वसन तो करता है परंतु श्वसन अंग नहीं होता है? तो इनमें से कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ये श्वसन तो करता है लेकिन इनमें किसी भी प्रकार का श्वसन तंत्र जो है, श्वसन अंग जो होता है वो प्रेजेंट नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलचट्टे में जो श्वसन होता है वह उसका श्वसन अंग कौन सा होता है? तो ये होता है ट्रैकिया। जो तिलचट्टा होता है इनमें जो श्वसन अंग होते हैं वो ट्रैकिया के द्वारा होता है। जो बड़े जीव होते हैं वो लंग्स, फेफड़े से श्वसन करते हैं, जैसे कि हम मनुष्य, मेंढक और कुत्ता। जबकि जो मछलियाँ होती है उनमें जो श्वसन अंग होता है वो क्या होता है? गिल्स होता है। और यहाँ पर तिलचट्टे का क्या होता है? ट्रैकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? तो कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण जो होता है वह माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कोशिका में राइबोसोम पाया जाता है, इसमें क्या होता है? प्रोटीन का संश्लेषण होता है, इसलिए राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री भी कहा जाता है। लेकिन जहाँ पर ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है वह कहाँ पर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, और यहाँ पर एनर्जी बनती है। नेक्स्ट, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। नेक्स्ट है, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? तो ग्लूकोज के जो एक अणु होते हैं इनका जब पूरी तरीके से ऑक्सीकरण हो जाता है तब यहाँ पर एटीपी के 38 अणु यहाँ पर बनते हैं। नेक्स्ट है, एटीपी संश्लेषण की क्रिया है। तो एटीपी का जो संश्लेषण होती है उसकी जो क्रिया है वह कैसी होती है? यह होती है ऊर्जा शोषी एंटरजॉनिक। नेक्स्ट है, श्वसन में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित में विखंडित हो जाते हैं। तो श्वसन में जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं उनका कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विघटन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन क्या है? श्वसन एक तरीके की क्या क्रिया होती है? ये होता है कैटाबॉलिज्म।
कैटाबॉलिज्म मतलब टूटना। तो जो भी पोषक तत्व होते हैं उनको सरल क्रिया में तोड़ना ही क्या कहा जाता है, कैटाबॉलिज्म क्या कहा जाता है। और श्वसन भी एक तरीके की कैटाबॉलिज्म प्रोसेस है। नेक्स्ट है, एक ग्राम ग्लूकोज के संपूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु एटीपी बनते हैं? तो एक ग्राम ग्लूकोज के अगर पूरी तरीके से ऑक्सीकरण हो जाए तो अड़तीस एटीपी बनते हैं। ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का मोनोसेकेराइड है जो जल में घुलनशील होता है। सुक्रोज एक अणु ग्लूकोज तथा एक अणु फ्रुक्टोज के मिलने से बनता है। यह कार्बोहाइड्रेट का डाइसेकेराइड है। विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है और इसकी कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट है, कोशिकाओं में तत्कालीन ऊर्जा उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से क्या लिया जाता है? तो अगर कोशिकाओं में हमें एनर्जी चाहिए, तुरंत एनर्जी चाहिए, तो उसके लिए क्या चीज़ लिया जाता है? उसके लिए लिया जाता है ग्लूकोज। जो कार्बोहाइड्रेट रहते हैं वो इंस्टेंट एनर्जी देते हैं और ग्लूकोज में क्या होता है? कार्बो रहता है। नेक्स्ट है, मछली निम्नलिखित की सहायता से सांस लेते हैं। तो जितने भी मछलियाँ होते हैं वो अपने गिल्स की सहायता से सांस लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसमें ऊर्जा का उत्पादन होता है? तो ऊर्जा का उत्पादन किस क्रिया में होता है? ये होता है श्वसन। श्वसन की क्रिया में ऊर्जा का उत्पादन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पादप अंगों में से कौन सा अंग श्वसन अंग होता है? तो इनमें से कौन सा अंग श्वसन अंग है? तो ये पेड़ की जो पत्तियां होती है ये क्या है? श्वसन अंग है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? तो जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है ये पेड़ जो होते हैं इनकी पत्तियों में श्वसन प्रकाश संश्लेषण होता है और जो श्वसन होता है वह भी पत्तियों में ही होता है। नेक्स्ट है, दीर्घकालीन कठिन परिश्रम के पश्चात मांसपेशियों में होने वाली थकान किस कारण से अनुभव होती है? तो दीर्घकालीन हम कठिन परिश्रम के पश्चात हमारी मांसपेशियों में जो थकान का अनुभव होती है वह किसके कारण होती है? लैक्टिक एसिड के कारण होता है। लैक्टिक एसिड का जमाव हो जाता है मांसपेशियों में, जिसके कारण थकान का अनुभव होता है। नेक्स्ट है, कहाँ पर पाचन एवं श्वसन मार्ग एक दूसरे को अतिक्रमण करते हैं? तो ये कहाँ पर करते हैं? स्वर यंत्र में करते हैं। नेक्स्ट है, फेफड़ों की कुल वायु क्षमता कितनी होती है? फेफड़ों की कुल वायु क्षमता होती है छः से आठ लीटर। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में रुधिर ऑक्सीजन युक्त होता है? तो मानव शरीर के फेफड़े में। और रुधिर जो होता है वो ऑक्सीजन युक्त होता है। मान लीजिए ये हमारी एक हार्ट हो गई, ये चार चैम्बर होते हैं इसके। यहाँ पर होता है दायां आलिंद, यहाँ दायां निलय, बायां आलिंद और बायां निलय। तो यहाँ से जो अशुद्ध रक्त जाती है और यहाँ पर फेफड़े में जाती है और यहाँ शुद्ध होकर के फिर बायां आलिंद में आती है। तो जो रुधिर होती है वो क्या होती है, अशुद्ध रहती है और यहाँ पर फेफड़े में जाकर के शुद्ध होती है। यहाँ ट्राइकस्पिड वाल्व होता है, यहाँ पर डाइकस्पिड वाल्व होता है। नेक्स्ट है, कौन सा वायवीय एवं अवायवीय श्वसन में समान होता है? तो वायवीय और अवायवीय श्वसन दोनों में ही ग्लाइकोलिसिस जो होता है कि क्रिया समान होती है। एक अणु ग्लूकोज से इस क्रिया में पायरुविक अम्ल के दो अणुओं का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, एटीपी क्या होती है? एटीपी एक तरीके की उच्च ऊर्जा सहित फॉस्फेट बंध का एक अणु है। नेक्स्ट है, जलचरों में भूचरों की अपेक्षा श्वसन क्रिया तीव्र गति से होती देखी जाती है, इसका कारण हो सकता है। इसका कारण क्या है? जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा का वायु में घुली ऑक्सीजन की मात्रा की अपेक्षा कम होना। नेक्स्ट है, कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग कौन सी होती है? उसकी श्वसन अंग है ट्रैकिया। तो जो कॉकरोच होते हैं ये अपनी श्वसन किसके द्वारा करते हैं? ट्रैकिया के द्वारा करते हैं और ये जल में जीवित नहीं रह सकते। नेक्स्ट है, मछली का एयर ब्लैडर किस रूप में काम करता है? तो मछली में जो एयर ब्लैडर होते हैं ये उनके लिए क्या सहायता करते हैं? सहायक श्वसन अंग और द्रव स्थैतिक अंग दोनों का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती हैं और फिर उसे छोड़ती हैं? तो जो श्वस ऐसा कौन सा प्रक्रिया है जिसके में श्वसन के दौरान जो गैस होती है वो हमारे ब्लड में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है? तो यहाँ पर होता है विसरण और सक्रिय परिवहन। नेक्स्ट है, लंबे समय तक कसरत का मुख्य ईंधन क्या होता है? तो लंबे समय तक जब हम व्यायाम करते हैं, योगा करते हैं, कसरत करते हैं, तो उस समय जो फैट होती है, वसा होती है, वो हमें क्या करती है? एनर्जी देती है, ईंधन का काम करती है। नेक्स्ट है, अंडे से नया नया निकला टैडपोल किसके माध्यम से श्वास कर लेता है? तो अब अंडे से नया नया निकला हुआ जो टैडपोल होता है वह श्वसन भीतली गलफड़ों से करता है।
नेक्स्ट है, कौन सी शिरा फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त लाती है? तो कौन सी शिरा हो गई? फुसफुस शिरा। ये क्या करती है? फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त को लेकर के आती है। अब देखिए, आप बोलेंगे शिरा में तो अशुद्ध रक्त बहती है, फिर यहाँ पर फुसफुस शिरा, इसमें शुद्ध रक्त क्यों बह रही है? तो जो फुसफुस शिरा होती है ये क्या होती है? अपवाद होती है। इसमें क्या होता है? शुद्ध रक्त बहता है, लेकिन यहीं पर आपसे सिर्फ शिरा पूछता तो शिरा में क्या है? अशुद्ध रक्त बहता है। नेक्स्ट है, प्लूरा जो होता है किसका आवरण है? प्लूरा जो होता है आवरण होता है फेफड़े का। हृदय के आवरण को हम क्या कहते हैं? हृदय के आवरण को पेरिकार्डियम कहते हैं। और जो किडनी होती है, वृक्क होती है, उसकी आवरण को पेरिटोनियम कहते हैं। और प्लूरा किसको कहते हैं? फेफड़े के आवरण को प्लूरा कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से एक एंजाइम का स्रावण यीस्ट द्वारा होता है जो किण्वन के लिए उत्तरदायी है, वह क्या है? जाइमेज। जाइमेज एंजाइम का स्रावण यीस्ट के द्वारा होता है जो किण्वन के लिए उत्तरदायी होता है। इन्वर्टेज एंजाइम भी किण्वन की क्रिया में सहायक होता है और लाइपेज जो होता है वसा के पाचन में सहायक होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कंठ को क्या कहा जाता है? तो मानव के शरीर में जो कंठ होती है इसको कहा जाता है वॉइस बॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्कों में सामान्य रूप से दिल के धड़कनों की दर क्या होती है? तो जो वयस्क होते हैं उनमें दिल की धड़कन क्या होती है? बहत्तर से अस्सी होती है प्रति मिनट। नेक्स्ट है, मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है? तो मानव के श्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ी जाती है। अब देखिए, मानव श्वसन की क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन गैस तो ग्रहण करता है, लेकिन वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है। जब देखिए वो सांस अंदर लेता है तो उसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा होती है उस वो होती है सेवेंटी एट परसेंट और ऑक्सीजन की मात्रा होती है ट्वेंटी वन परसेंट और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट। अब जब श्वसन छोड़ता है तो देखिए नाइट्रोजन जो होती है वो तो निश्चित होती है, लेकिन जो ऑक्सीजन होती है वो अब घट कर कितनी हो जाती है? सत्रह प्रतिशत। और जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है यह बढ़कर कितनी हो जाती है? चार प्रतिशत। तो ऑक्सीजन का उपयोग हमारे शरीर के द्वारा कर लिया जाता है, लेकिन जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो एक्स्ट्रा रिलीज करता है। नेक्स्ट है, गले पर एक फैला हुआ हिस्सा जो लड़कों में आवाज़ बॉक्स बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होता है उसको क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है एडम्स एप्पल।
गले का एक फैला हुआ हिस्सा जो लड़कों में आवाज़ बॉक्स बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होता है, उसे एडम एप्पल कहते हैं। मनुष्य के गले में श्वसन नलिका ट्रैकिया के दोनों ओर लैरिंग्स के नीचे स्थित रहती है, जिसको कहा जाता है अवटु ग्रंथि थायराइड ग्लैंड। लैरिंग्स या श्वसन मार्ग का वह भाग जो ग्रसनी को ट्रैकिया से जोड़ता है, इसका मुख्य कार्य क्या होता है? ध्वनि उत्पादन करना होता है। लैरिंग्स प्रवेश द्वारा एक पतला पत्ती समान कपाट होता है, जिसे हम एपिग्लॉटिस कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से छोड़े गए श्वास में डैश शामिल होता है। तो जो हम श्वसन छोड़ते हैं उनमें क्या शामिल रहता है? उनमें शामिल रहता है नाइट्रोजन। हाइड्रोजन, हीलियम, जलवाष्प ये शामिल नहीं रहता है। नेक्स्ट है, श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को डैश कहा जाता है। तो जो श्लेष्मा झिल्ली रहती है इनमें सूजन को कहा जाता है ब्रोंकाइटिस। नेक्स्ट है, हमारे फेफड़ों में डैश कोशिकाएं होती है। तो हमारी फेफड़े होती है इनमें 600 मिलियन कोशिकाएं होती है। फेफड़े दो प्रकार की गैसीय पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प का उत्सर्जन करती है। लहसुन, प्याज, मसाले जिसमें वाष्पशील घटक होते हैं, इनका उत्सर्जन फेफड़ों के द्वारा ही होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट का बना हुआ होता है और मूत्र का रंग जो पीला होता है वह यूरोक्रोम के कारण होता है। मूत्र जो होता है वह अम्लीय होता है और इसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो होती है सिक्स और फेफड़े का जो औसत वजन होता है वो होता है तेरह सौ ग्राम। नेक्स्ट है, मनुष्यों में पाया जाने वाला श्वसन पिगमेंट कौन सा है? तो मनुष्यों में पाया जाने वाला श्वसन पिगमेंट है हीमोग्लोबिन। आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है जिसमें हीम नामक एक रंजक होता है, जिसके कारण जो ब्लड होता है इसका रंग लाल कलर का दिखाई देता है। और ग्लोबिन लौह युक्त प्रोटीन है जो ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड से संयोग करने की क्षमता रखती है। हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लौह यौगिक क्या कहलाता है? हीमैटिन कहलाता है। जबकि मेलानिन जो पिगमेंट होता है वो मानव त्वचा के रंग को निर्धारित करता है और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम के एक परमाणु रहते हैं। नेक्स्ट है, ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कहाँ होता है? तो ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन जो होता है कोशिका द्रव्य में होता है।
ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कोशिका द्रव्य में होता है। जीव द्रव्य का वह भाग जो कोशिका भित्ति एवं केंद्रक के बीच होता है उसे ही हम कोशिका द्रव्य कहते हैं। इसमें अनेक अकार्बनिक पदार्थ, खनिज लवण और जल तथा कार्बनिक पदार्थ, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा होते हैं, जो क्या होते हैं, निर्जीव होते हैं। कोशिका द्रव्य एक बहुत गाढ़ा, पारभासी एवं चिपचिपा होता है। इनकी रचनाओं को कोशिकांग कहा जाता है। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में जो कोशिकांग होती है वह झिल्ली युक्त होती हैं और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। नेक्स्ट है, ऑक्सीजन का उपयोग करके पायरुवेट का विभाजन किसमें होता है? ऑक्सीजन का उपयोग करके पायरुवेट का विभाजन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति केंद्र कहते हैं। डीएनए केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया एवं हरित लवक में भी पाया जाता है। तो आपसे पूछेगा कि डीएनए कहाँ कहाँ पर पाया जाता है, तो डीएनए तो केंद्रक में पाया जाता है, लेकिन केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में भी पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? अल्टमैन के द्वारा इसको खोजा गया था। यह माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में ही संपन्न होता है। नेक्स्ट है, ऑक्सीजन की कमी होती है तो छह कार्बन अणु परिवर्तित हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऊर्जा उत्पादन के दौरान जब हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की कमी होती है तो छह कार्बन अणु कितने कार्बन अणु में परिवर्तित होते हैं? तीन कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश वर्ग के प्राणियों में श्वसन गलफड़ों अथवा फेफड़ों द्वारा होता है। आंसर होता है उभयचर। उभयचर जो होते हैं इनमें श्वसन गलफड़े और फेफड़ों के द्वारा होता है। उभयचर वर्ग के प्राणियां लार्वा अवस्था में श्वसन क्लोम के द्वारा करते हैं, जबकि वयस्क अवस्था में फेफड़ों के द्वारा करते हैं। और जबकि जो वयस्क अवस्था में होती है इनमें ये श्वसन जो होते हैं वो अपनी फेफड़े और त्वचा के द्वारा करते हैं। इनमें मलाशय और मूत्र जनन वाहिनी क्लोएका में खुलते हैं। इनमें जनन पदार्थ तथा मल क्लोएका से ही बाहर निकलते हैं। और जो मत्स्य वर्ग के प्राणियां होते हैं इनमें जो श्वसन होता है वह क्लोम के द्वारा होता है। और सरीसृप वर्ग के जो वयस्क अवस्था में श्वसन जो होता है वो फेफड़ों के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, निश्वसन डैश के द्वारा होता है। तो निश्वसन की जो क्रिया होती है यह फेफड़ों की अवस्थिति के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रवाह को सहन कर सकता है?
तो जो मेंढक होते हैं ये क्या होते हैं? ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रवाह को सहन कर सकता है। उभयचर वर्ग में अधिकांश परिवर्धन के समय एक लार्वा बनता है जिसे टैडपोल लार्वा कहते हैं। और मत्स्य वर्ग में केवल अशुद्ध रक्त ही पंप होता है और मेंढक जो होते हैं अनियततापी होते हैं। नेक्स्ट है, डैश से श्वसन के दौरान ऊर्जा प्राप्त होती है। तो किसके द्वारा श्वसन के दौरान ऊर्जा प्राप्त होती है? ग्लूकोज के विघटन या जलने से श्वसन के द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है, ऊर्जा का उपयोग करते हुए पायरुविक का विघटन कहाँ पर होता है? तो ऊर्जा का उपयोग करते हुए पायरुविक का विखंडन माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है, जिसकी खोज किसके द्वारा किया गया था? अल्टमैन के द्वारा किया गया था। यहाँ पर देखिए, एक ग्लूकोज अणु का ग्लाइकोलिसिस में विघटन के फलस्वरूप पायरुविक अम्ल के दो अणु बनते हैं और पायरुविक अम्ल के अणु के ऑक्सीकरण से एटीपी का एक अणु पाँच अणु एनएडीएच के और एक अणु एफएडीएच टू का बनता है। ग्लूकोज के एक अणु के श्वसन से कुल 38 एटीपी प्राप्त होते रहते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में श्वसन वर्णक कौन सी है? मानव शरीर में जो श्वसन वर्णक है यह है हीमोग्लोबिन। हीम क्या होता है? एक तरीके की पिगमेंट है और ग्लोबिन एक तरीके की क्या है? प्रोटीन है।